Hello good morning everyone Madhya Pradesh के डेली current affairs में हम बात करेंगे आज 14 जनवरी के सारे महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे कुछ ई बुक्स हैं, अगर आप लेना चाहें तो मध्य प्रदेश की ये दो ई बुक्स अवेलेबल हैं, एक वन लाइनर फॉर्मेट में है, दूसरी आपकी एमसीक्यूज फॉर्मेट में है। इसमें 2500 प्लस एमसीक्यू हैं, इसमें 1700 प्लस वन लाइनर्स हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश की current affairs की ई बुक्स भी अवेलेबल हैं सिक्स मंथ के एडिशन के साथ। अगला सिक्स मंथ का एडिशन जल्दी लॉन्च होने वाला है और इनसे संबंधित अगर आपको लिंक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर इस व्हाट्सएप नंबर पर आप क्वेरी कर सकते हैं। अदर ई बुक्स में हमारी जनरल मैनेजमेंट की ई बुक्स है, जीव विज्ञान के एनसीईआरटी के समरी नोट्स हैं जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी की साइंस समरी है क्लास एट, नाइन्थ और टेंथ की। टेस्ट सीरीज हमारी MPPSC की स्टार्ट हो चुकी है, 50 प्लस टेस्ट इसमें होंगे एक्सप्लेनेशन के साथ, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होंगे। तीन प्रीवियस ईयर के पेपर हैं इसमें, बीस सब्जेक्ट वाइज तीस फुल लेंथ टेस्ट है। बाकी सारा जो लेटेस्ट सिलेबस इसके अंदर ऐड हुआ है वो आपको इसके अंदर मिल जाएगा। साथ ही इसकी जो कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी, सिर्फ पाँच दिन का और ऑफर बचा है, अगर आप इसको लेना चाहें ले लें, बाद में फिर ये काफ़ी कॉस्टली हो जाएगी। मध्य प्रदेश की भी एक टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च कर दी है, ये भी अभी ऑफर के साथ चल रही है, ट्वेंटी परसेंट ऑफ आपको इसमें अभी मिल रहा है। ये भी अगर आप लेना चाहें, इसके अंदर मध्य प्रदेश का पूरा जीके और मध्य प्रदेश का पूरा 2018 से लेकर 2020 तक का जो करंट अफेयर है वो आपको इसके अंदर मिलेगा। ठीक है, तो ये भी अगर आप लेना चाहें तो ये भी आप ले सकते हैं। ये भी आपकी हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आपकी ये हो जाएगी। ठीक है, इसके लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। एजुकेशन रूट मीडिया कंपनी का ये ऐप है, इसको देख के डाउनलोड करें। करीब 1500 से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं इसको। और इसको डाउनलोड करने के बाद आपको स्टोर सेक्शन में जाना है, जहां पर आपको ये टेस्ट सीरीज सारी मिल जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो प्रश्न है हमारा, हाल ही में उमंग किशोर हेल्पलाइन में राज्य स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले कितने जिलों को सम्मानित किया गया है? देखिए, मध्य प्रदेश की उमंग किशोर हेल्पलाइन है, इसके अंदर पांच जो जिले हैं उनको भी हाल में सम्मानित किया गया है। मध्य प्रदेश के जो शिक्षा राज्य मंत्री हैं, स्वतंत्र प्रभार है इनके पास, इंदर सिंह परमार, इन्होंने इन पांच जिलों को राज्य स्तर पे जिन्होंने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है उमंग किशोर हेल्पलाइन के अंदर, उनको सम्मानित किया है। ये पांच जिलों में आपका ग्वालियर, होशंगाबाद, रतलाम, छतरपुर और सिवनी जिला शामिल हैं। इसके साथ साथ श्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले करीब सैंतीस शिक्षकों को भी प्रशस्ति पत्र से सम्मानित इन्होंने किया है। इंदर सिंह परमार जो हैं स्वतंत्र प्रभार के राज्य मंत्री हैं। आगे हम बात करते हैं उमंग हेल्पलाइन के बारे में। तो वर्ष 2017 से मध्य प्रदेश में कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए जीवन कौशल शिक्षा कार्यक्रम उमंग को प्रारंभ किया गया था। इसी के अंतर्गत राज्य स्तर पर आधुनिक सुविधाओं के साथ भोपाल के अंदर एक टेली काउंसलिंग केंद्र भी स्थापित किया गया, ताकि बच्चों की कई बार बच्चा कम उम्र में नशे की लत उसको लग जाती है या एग्ज़ाम का प्रेशर उसके ऊपर होता है या फैमिली का प्रेशर उसके ऊपर होता है, तो इन सब चीज़ों की काउंसलिंग करने के लिए भोपाल में एक टेली काउंसलिंग केंद्र स्थापित किया गया है। इसकी शुरुआत पिछले वर्ष 13 जनवरी 2020 को एक टोल फ्री नंबर एक सौ चवालीस पच्चीस, ठीक है, के साथ की गई थी। इस केंद्र से मध्य प्रदेश के दूरस्थ और ग्रामीण क्षेत्रों के जो विद्यार्थी हैं उनको योग्य परामर्शदाताओं के माध्यम से टेली काउंसलिंग सेवाएं प्रदान की जाती हैं। ठीक है, ये जो कार्यक्रम है स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, ध्यान रखिए संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष तथा बीजीएमएस के सहयोग से पूरे प्रदेश में चलाया जा रहा है। ठीक है, तो ये पूरा स्टैटिक जीके से रिलेटेड आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है very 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 most important, अभी हाल ही में राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2020 और 2019 का जो किशोर राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान जो है उससे दो लोगों को सम्मानित किया गया है। इनमें 2019 के लिए दिया गया है डॉक्टर कुंवर बेचैन जो गाजियाबाद से हैं, और 2020 के लिए डॉक्टर शिवोम अंबर जो फर्रुखाबाद के हैं, इनको प्रदान किया जाना है। और संस्कृति विभाग के द्वारा स्थापित राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान है। ठीक है, वर्ष 2019 और 2020 के लिए ये सम्मान दिया जा रहा है। और यहाँ पे जो इसका जो अलंकरण समारोह जिसमें इनको ये सम्मान प्रदान किया जाएगा वो 25 जनवरी को किया जाएगा। जो रविंद्र भवन है मध्य प्रदेश में भोपाल में, वहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। वर्ष 2019 के लिए सम्मान से सम्मानित होने वाले कवि डॉक्टर कुंवर बेचैन का जन्म 1 जुलाई 1942 को हुआ था। हिंदी साहित्य में स्नातकोत्तर और पीएचडी की उपाधि प्राप्त डॉक्टर बेचैन का वास्तविक नाम है कुंवर बहादुर सक्सेना। ठीक है, कुंवर बेचैन के नाम से इनको आ, मतलब ये पॉपुलर हैं। कवि है तो आपको पता है कवि बाद में अपने नाम एक में एक लगा लेते हैं, जैसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने लगाया, जैसे सुमन है, ठीक है, तो उनको उन, उनके उसी नाम से जाना जाता है, जैसे मंगल सिंह सुमन। ठीक है, वर्ष 2020 के लिए जो कवि प्रदीप सम्मान से सम्मानित किया गया है वो है डॉक्टर शिवोम अंबर। इनका जन्म फर्रुखाबाद में हुआ था और 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को हुआ था। हालांकि ये आपसे जन्म नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये जरूर पूछा जा सकता है कि इनका संबंध किस शहर से है। ठीक है, तो ये चीज जरूर आपको याद रखनी है। राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान के बारे में अगर हम बात करें तो ये सम्मान वर्ष 2012 में मंच की कविता के क्षेत्र में सुप्रतिष्ठित कवि और मध्य प्रदेश के बड़नगर में जन्मे महान कवि प्रदीप के नाम पर स्थापित किया गया था। ठीक है, मध्य प्रदेश का जो बड़नगर है कहाँ पर है? मध्य प्रदेश का जो बड़नगर है मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले में आता है। कवि प्रदीप जो है इन्होंने बहुत सारे ऐसे गाने लिखे हैं जो जैसे ए मेरे वतन के लोगों, ठीक है, मैंने आपको पहले भी इनके बारे में काफी कुछ बताया है। ठीक है, तो ये 2012 में सम्मान स्थापित किया गया था। अब तक इस सम्मान से श्री गोपाल दास नीरज, जिनको सबसे पहले ये पुरस्कार 2012 में दिया गया था, उसके बाद बाल कवि बैरागी, इसके बाद सोम ठाकुर, माया गोविंद, सुरेंद्र शर्मा, हरिओम पवार, अशोक चक्रधर, इन लोगों को ये अवार्ड अभी तक दिया जा चुका है।
तो इनमें अगर हम देखें तो 2012 में इनको दिया गया, उसके बाद 2013 में बालकवि बैरागी को दिया गया, सोम ठाकुर को 2014 में दिया गया, माया गोविंद को 2015 में, सुरेंद्र शर्मा 2016, हरिओम पवार 2017, अशोक चक्रधर 2018, ठीक है, इनसे इनको सम्मानित किया गया। और 2019 के लिए कुंवर बेचैन हो जाएंगे और 2020 के लिए आपके ये हो जाएंगे, 2020 के लिए शिव ओम अंबर हो जाएंगे। ठीक है, इस सम्मान के तहत 2 लाख रुपए की आयकर मुक्त आयकर मुक्त राशि और प्रशस्ति पट्टिका जो है वो प्रदान की जाती है। मतलब 2 लाख रुपए का ये पुरस्कार है। पुरस्कार से संबंधित स्थापना, कितना उसके अंदर पुरस्कार मिलता है, कितना अमाउंट मिलता है, ठीक है, और किसको दिया गया है, इतना आपको कम से कम याद रखना जरूरी। किस क्षेत्र में दिया जाता है ये भी एक पॉइंट याद रखना है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश वेयर हाउसिंग एवं लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन का चेयरमैन राहुल सिंह को नियुक्त किया गया है, उनका संबंध किस जिले से है? तो इनका जो संबंध है राहुल सिंह का, ये दमोह जिले से हैं और अभी हाल ही में मध्य प्रदेश शासन ने इनको मध्य प्रदेश वेयर हाउसिंग और लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन का चेयरमैन नियुक्त किया है। यहाँ पे ये लाइन इंपॉर्टेंट है केवल, इसके अलावा कोई खास डिटेल नहीं है, लेकिन मैं आपको बताता हूं Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation, ठीक है, इसकी जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में agriculture produce development and warehousing act 1956, 1956 का डेवलपमेंट और वेयर हाउसिंग जो एक्ट था उसके अंतर्गत मध्य प्रदेश वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन के नाम से इसकी स्थापना की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में। एक्ट है उन्नीस सौ छप्पन का, ठीक है, और स्थापना करी गई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है। इसमें केंद्रीय वेयर हाउस और राज्य सरकार की 50% अंश पूंजी के साथ इसकी स्थापना करी गई थी, मतलब 50-50% दोनों का शेयर था। बाद में उन्नीस सौ बासठ में एक और एक्ट आया, वेयर हाउस एक्ट, उसके द्वारा उन्नीस सौ छप्पन का जो एक्ट है वो निरसित हुआ, ठीक है। तो अब ये उन्नीस सौ बासठ का एक्ट हो जाएगा, लेकिन इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन के एक्ट से की गई थी। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने मध्य प्रदेश राज्य पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम के अध्यक्ष पद का कार्यभार ग्रहण कर लिया है? तो यहाँ पे जो प्रेम सिंह पटेल हैं, प्रेम सिंह पटेल को मध्य प्रदेश राज्य पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम के अध्यक्ष बनाया गया है और ये अभी हाल में पशुपालन, सामाजिक न्याय एवं निःशक्त जन कल्याण मंत्री हैं और इनको मध्य प्रदेश राज्य पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम के अध्यक्ष का पदभार इन्होंने ग्रहण किया है। इस अवसर पर प्रबंध संचालक राज्य पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम एच बी एस भदौरिया उपस्थित थे। तो आपको ये ध्यान रखना है, प्रबंध संचालक यानी कि मैनेज मैनेजिंग डायरेक्टर, ठीक है, मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि प्रबंध संचालक कौन है? भदौरिया, एच वी एस भदौरिया। इससे पूर्व जून 2020 में जे एन कंसोटिया अपर मुख्य सचिव जो थे पशुपालन विभाग के, उनको मध्य प्रदेश राज्य पशुधन एवं कुक्कुट विकास निगम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। ये मैंने आपको जून 2020 के करंट अफेयर में भी बताया था।
बात करें अगर यहाँ पर मध्य प्रदेश राज्य पशुधन कुक्कुट विकास निगम, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं Madhya Pradesh state livestock and poultry development corporation, इसको 19 नवंबर 1982 को, ध्यान रखिए डेट्स पूछी जाती हैं 1982 तो आपको कम से कम याद रखना ही होगा। जितनी भी संस्थाएं हैं, निगम हैं, इनकी डेट रखना याद जरूरी है। को वैधानिक 1982 की वैधानिक अधिनियम संख्या 37 के तहत स्थापित किया गया था। ये याद रखने की जरूरत नहीं है, डेट याद रखिए उन्नीस सौ बयासी, तेरह उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना करी गई थी। इस संस्था का जो उद्देश्य था वो था राज्य में पशुधन कुक्कुट उत्पादन में सुधार, संवर्धन करना है और पशुपालन में शामिल किसानों, विशेषकर महिलाओं के आय स्तर में वृद्धि करना है। ये संस्था का उद्देश्य था। इस संस्था का एक और उद्देश्य है, इस संस्था का अन्य उद्देश्य मध्य प्रदेश को देश का बकरी राज्य घोषित करना है, यानी कि बकरियों को लेकर भी इसमें जो संवर सबसे ज्यादा संवर्धन है वो किया जा रहा है। ठीक है, और बाकी सारी चीजें तो आपको पता ही होंगी। गाइस ये पूरा था हमारा आज का करंट अफेयर, और अगर वीडियो अगर अच्छा लगता है आपको तो इसको लाइक लाइक जरूर कर दिया करें। इसके अलावा आप वीडियो को शेयर बहुत कम करते हैं, इसको प्लीज़ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं वीडियो को, और कमेंट्स वीडियो पर ज़रूर करते रहें। Thank you very much.